Facebook के Social Messaging App WhatsApp Common Chatting Platform है आजकल हर कोई WhatsApp का इस्तेमाल करता ही है लेकिन ये Messaging App अगर सापधानी से इस्तेमाल ना किया जाए तो मुसीबत का कारण बन सकता है WhatsApp को कोई भी आसानी से हैक कर सकता है अब जानते हैं कैसे हैक होता है WhatsApp Hackers OTP के जरीए आपके फोन में सेंध मारते हैं एक बार OTP मिलने के बाद वो आपका WhatsApp किसी दूसरे डिवाइस पर चला रहे होते हैं कई बार आपको इसकी भनक तक नहीं लगती Hackers WhatsApp का backup restore करके डेटा के साथ छेड़ छाड़ कर सकते हैं WhatsApp का QR code scan किया जा सकता है देश की कई एजेंसियों की जांच में ये बात सामने आई है कि WhatsApp hacking के पीछे जाम ताड़ा module भी शामिल है ये लोग OTP हासिल करके WhatsApp डेटा का गलत इस्तिमाल कर रहें अब अगर ऐसी कोई बात आपके साथ हो जाए तो इससे बचने का तरीका क्या है इस तरह के OTP स्कैम से बचने का तरीका आपकी समझधारी है जब आप इस तरह के WhatsApp से OTP नहीं मांगेंगे तब तक कंपनी आपको OTP जारी नहीं करेगी ऐसे में अगर बिना request किये OTP नंबर आपको जारी होता है तो उसे तुरंद नजर अंदाज कर देना चाहिए और हो सके तो message को ये delete कर दे इसे किसी के साथ share करने से भी बचें आप two factor authentication को भी activate कर सकते है WhatsApp के इस तरह के scam को pink WhatsApp भी कहा जाता है